लोकसभा चुनावों के बीच दालों की बढ़ती महँगाई ने केंद्र सरकार की परेशानी बढ़ा रखी है। केंद्र ने 15 अप्रैल से सभी दाल आयातकों, मिलर समेत दालों के व्यापार से जुड़े कारोबारियों को स्टॉक लिमिट का खुलासा करने के निर्देश जारी कर रखे हैं। बावजूद इसके बाजार में उपलब्धता और सप्लाई की दिक्कतों को देखते हुए केंद्र सरकार जमीनी स्तर पर जाँच के लिए टीमों को निर्देशित किया गया है। यह टीमें गोदामों, मंडियों और दालों के कारोबारियों के यहाँ स्टोरेज का आकलन करेंगी। आपको बता दें कि दालों की बढ़ती कीमतों से चिंतित केंद्र सरकार तूर यानी अरहर और उड़द दाल के स्टॉक का खुलासा करने के संबंध में जमीनी स्थिति का आकलन करने के लिए वरिष्ठ अधिकारियों को भेजने की योजना बना रही है। मिली जानकारी के अनुसार जानकारों का कहना है कि केंद्र को डर है कि जमाखोरी हो रही है, जिससे कीमतें और बढ़ने की आशंका है। ऐसे में जमीनी हकीकत पता लगाने के लिए अधिकारी देश भर के गोदामों, मिलों और मंडियों का दौरा करेंगे। जानकारों की माने तो पहली कार्रवाई प्रमुख दलहन उत्पादक राज्यों महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और गुजरात में होने की उम्मीद है। दालों की बढ़ती कीमतों को नियंत्रित करने के लिए केंद्र सरकार का यह एक और प्रयास है। इससे पहले सरकार ने दिसंबर से इस साल जून तक पीली मटर के शुल्क मुक्त आयात की अनुमति दी है, ताकि घरेलू बाजार में दालों तूर और उड़द की कमी न होने पाए। जबकि किसानों को दालों की अतिरिक्त बुवाई के लिए भी प्रोत्साहित किया जा रहा है। जबकि घरेलू दाल उत्पादकों से सीधे MSP रेट पर खरीद के लिए दाल खरीद केंद्रित पोर्टल ई समृद्धि भी संचालित किया जा रहा है। आपको बता दें कि कीमतों को नियंत्रण में रखने के कई उपायों के बावजूद कई दालों की ऊँची कीमतें कई महीनों से सरकार के लिए चिंता का कारण बनी हुई हैं। हालाँकि दालों की मुद्रास्फीति फरवरी में 18.9 फीसदी से मामूली रूप से घटकर मार्च में 17.71 फीसदी हो गई, लेकिन कम उत्पादन के कारण arhar daal की कीमत में 33.54 फीसदी की वृद्धि देखी गई है। इसीलिए सरकार खरीफ सीजन में दालों की बुवाई रकबा बढ़ाकर उत्पादन अधिक करना चाहती है, ताकि बाजार में उपलब्धता और कीमतों को नियंत्रित किया जा सके। Bureau report, Market Times TV.